हेलो, पिछली वीडियो में हमने Java Script की if statement, if else statement के बारे में जाना। आज हम इस वीडियो में Java Script के if else if statement के बारे में जानेंगे। If else if statement की डेफिनेशन के बारे में जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, ये कंडीशनल स्टेटमेंट if else का कॉम्बिनेशन है। बस फ़र्क इतना है कि if else statement को मल्टीपल बार यूज़ किया है, इसमें दो से ज़्यादा कंडीशन को एग्जीक्यूट करवाया जा सकता है। तो ये if else if statement की डेफिनेशन है। इसके बाद हम यहाँ पे if else if का सिंटैक्स जानेंगे। तो ये सिंटैक्स है इफ़, इसके बाद ये एक्सप्रेशन वन लिखा हुआ है राउंड ब्रैकेट में, इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन किया हुआ है, इसके बाद यहाँ पे लिखी हुई है स्टेटमेंट, ये statement to be executed if expression one is true. इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, फिर यहाँ पे एज if ये हम यूज़ करेंगे, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे राउंड ब्रैकेट में एक्सप्रेशन टू, और इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर यहाँ पे लिखेंगे statement to be executed if expression two is true, फिर इसको बंद करेंगे कर्ली ब्रैकेट को, इसके बाद फिर यहाँ पे एज if लिखेंगे और यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में एक्सप्रेशन थ्री लिखेंगे, इसके बाद कर्ली ब्रैकेट को ओपन करेंगे, फिर यहाँ पे लिखेंगे statement to be executed if expression three is true, इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को क्लोज करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे ये कंडीशन ही चेक की जाती है। अगर ये कंडीशन पहली सही हो जाती है तो आगे इस प्रोग्राम को चेक नहीं करेगा। अगर पहली सही नहीं होती है तो दूसरी को चेक करेगा, अगर दूसरी सही नहीं होती है तो तीसरी को चेक करेगा, अगर तीसरी सही नहीं होती है तो चौथी को चेक करेगा। तो if else if में बहुत सी कंडीशनें चेक की जाती हैं। अगर लास्ट में कोई भी कंडीशन सही नहीं होती है तो एल्स ब्लॉक यहाँ पे एग्जीक्यूट करता है। तो यहाँ पे लिखेंगे लास्ट में एल्स, इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट ओपन और यहाँ पे लिखेंगे statement to be executed if no expression is true, और इसके बाद यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट को बंद कर देंगे। तो ये if else if का सिंटैक्स है। तो यहाँ पे ये प्रोग्राम है, write a program in JavaScript to demonstrate the use of if else if statement. तो इस प्रोग्राम को आगे हम समझते हैं। ये हमने नोटपैड में एच टी एम एल के अंदर Java Script के कोड को लिखा हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है एच टी एम एल, इसके बाद यहाँ पे बॉडी लिखा हुआ है, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग स्टार्ट किया हुआ है एच वन, इसके बाद यहाँ पे Java Script के कोड को लिखा हुआ है, यहाँ पे script language is equal to JavaScript ये लिखा। इसके बाद यहाँ पे वेरिएबल एक्स लिया हुआ है इज इक्वल टू प्रॉमिट, इसके बाद यहाँ पे डबल कोट्स में लिखा हुआ है एंटर द नंबर, हम नंबर को एंटर करवाएंगे, नंबर कौन सा है यहाँ पे एक्स, तो यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे if x is equal to ten, अगर x is equal to ten है, ये कंडीशन लगा दी। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट ओपन, यहाँ पे क्या डिस्प्ले करे, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, यहाँ पे ये डिस्प्ले करे। अगर ये x is equal to ten, अगर x की वैल्यू हम टेन भरते हैं तो यहाँ पे हमें ये मैसेज डिस्प्ले करे x is equal to ten. इसके बाद राउंड ब्रैकेट को हम यहाँ पे क्लोज करेंगे, इसके बाद लगाएंगे सेमीकोलन, इसके बाद करली ब्रैकेट को यहाँ पे क्लोज करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे एल्स if और यहाँ पे सेकंड कंडीशन लगाएंगे। ये देखो राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है x is equal to fifteen. इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट को ओपन किया हुआ है और यहाँ पे हमें क्या डिस्प्ले करे, अगर हम x की वैल्यू फिफ्टीन भरे तो यहाँ पे document dot write x is equal to fifteen हमें ये डिस्प्ले करे। इसके बाद सेमीकोलन लगाएंगे और करली ब्रैकेट को बंद करेंगे। अगर ये सही नहीं होती है तो अगली कंडीशन चेक करेगा ये, एल्स if round bracket में लिखेंगे x is equal to twenty, तो इसके बाद करली ब्रैकेट को ओपन करेंगे और अगर हम x की वैल्यू ट्वेंटी भरते हैं तो हमें क्या डिस्प्ले करें, डॉक्यूमेंट डॉट राइट हमें ये डिस्प्ले करे x is equal to twenty. और इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन लगाएंगे, करली ब्रैकेट को बंद करेंगे। अगर ये ऊपर वाली कोई भी कंडीशन सही नहीं होती है तो लास्ट में हम यहाँ पे लिखेंगे एल्स, इसके बाद curly bracket open document dot write, तो हमें क्या शो करे, x is not equal to ten, fifteen और ट्वेंटी। अगर ये टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी वैल्यू हम नहीं भरते हैं तो हमें क्या डिस्प्ले करे, ये message x is not equal to ten, fifteen और ट्वेंटी। इसके बाद सेमीकोलन लगाया, इसके बाद करली ब्रैकेट बंद की, इसके बाद स्क्रिप्ट को बंद किया, इसके बाद एच वन को बंद किया, इसके बाद बॉडी को और लास्ट में एच टी एम एल को बंद किया। इसके बाद हम इसको फाइल को सेव करेंगे। फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद फाइल को कहाँ पे सेव करना है, तो इस फाइल को हम डेस्कटॉप पे सेव करेंगे। इसके बाद फाइल को किस नाम से सेव करेंगे, यहाँ पे फाइल का नेम लिखेंगे। तो यहाँ पे फाइल का नेम हमने लिखा E R dot S T M L नाम से हमने फाइल को सेव किया। इसको मिनिमाइज करेंगे और यहाँ पे ये देखो ये फाइल बन के आ गई है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे फाइल को ओपन करने के बाद ये फाइल यहाँ पे ओपन हो गई है। यहाँ पे आ गया एंटर दी नंबर, ये बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे हम नंबर को एंटर करेंगे। अगर हम यहाँ पे नंबर, ये फर्स्ट वाला, ये फर्स्ट कंडीशन लगाई थी if x is equal to ten, अगर हम टेन नंबर यहाँ पे भरेंगे तो ये मैसेज हमें डिस्प्ले करेगा x is equal to ten. ये देखो यहाँ पे नंबर भर के देखते हैं, यहाँ पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे हमने वैल्यू भरी टेन, ये टेन वैल्यू भरी। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे मैसेज आ गया x is equal to ten. अगर हम यहाँ पे फिफ्टीन यहाँ पे वैल्यू भरेंगे तो हमें ये मैसेज शो करेगा। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते हैं, रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे भरते हैं फिफ्टीन।
ये फिफ्टीन भरा, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये मैसेज शो करा है x is equal to fifteen. अगर हम यहाँ पे ट्वेंटी भरते हैं तो हमें ये मैसेज शो करेगा। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ्रेश किया और यहाँ पे ट्वेंटी भरा, ट्वेंटी भरने के बाद ओके पे क्लिक किया तो यहाँ पे ये देखो ये मैसेज शो करा है x is equal to twenty. तो यहाँ पे हमने तीन कंडीशनें लगाई हुई है। ये कंडीशन फर्स्ट है जहाँ पे वैल्यू लिखी हुई है टेन, ये सेकंड कंडीशन है जहाँ पे वैल्यू लिखी हुई है फिफ्टीन, ये थर्ड कंडीशन है जहाँ पे वैल्यू लिखी हुई है ट्वेंटी। तो ये तीन वैल्यू यहाँ पे हमने भरी हुई है टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी। अगर इसके अलावा कोई और नंबर हम यहाँ पे भरेंगे तो हमें ये मैसेज शो करेगा x is not equal to ten, fifteen और ट्वेंटी। ये देखो करके देखते हैं इसको। यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद कंडीशन में हमने ये देखो टेन तो भरा हुआ है, फिफ्टीन भरा हुआ है, ट्वेंटी भरा हुआ है। इसके अलावा हम यहाँ पे कोई और वैल्यू भर के देखते हैं तो और वैल्यू भरेंगे तो ये लास्ट वाला एल्स ब्लॉक यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगा। ये देखो यहाँ पे वैल्यू भरते हैं हम थर्टी, ये थर्टी भरा, इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे लास्ट वाला मैसेज शो कर रहा है x is not equal to ten, fifteen और ट्वेंटी, ये वाला। इसके बाद इसको रिफ़्रेश करते हैं और वैल्यू भरते हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे सेवनटीन ये भरा, इसके बाद ओके पे क्लिक किया, फिर हमें ये मैसेज शो कर रहा है क्योंकि जो ऊपर वाली कंडीशन है ये सभी यहाँ पे फॉल्स हो रही है, तो ये लास्ट वाली स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी। तो ये देखो यहाँ पे ये मैसेज शो कर रहा है। तो इस तरह से यहाँ पे if else if statement काम करती है। तो इस वीडियो में हमने if else if statement के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.